हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? Am I live? Hello, चलो आ जाओ आ जाओ, let's get start. Yeah I am live. Good evening, good evening everyone, good evening. कैसे हैं आप लोग? चलो तो हम लोग आज करने वाले हैं digestion and absorption, ठीक है? हम्म, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए ठीक है, हाँ आ जाओ शुरू, ठीक है। तो हमने पढ़ लिया था, टंग देख लिया, सॉफ्ट पैलेट देख लिया, ये सब कुछ हमने देख लिया था, ठीक है। अगेन जो बच्चे नए हैं बेटा, रोज सुबह नौ बजे ये क्लास होती है। आज क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का कुछ इशू हो गया था तो आज क्लास सुबह नहीं हुई तो इसलिए रात हो गई, ठीक है। यहाँ पे hand written notes, NCERT, PYQ, exemplar, top hundred question के साथ आपको पढ़ाया जाता है। चलो तो आइए, हमने देखो लास्ट क्लास में पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, T dot M E slash anand mani zero zero one, chapter खत्म होने के बाद, ठीक है। तो हमने देखो द प्रोसेस ऑफ digestion देख लिया था, माउथ में हमने पैलेट देख लिया था, फेरिंग्स देख लिया था, टंग देख लिया था। अब हम आज पढ़ने वाले हैं टीथ, आज पढ़ने वाले हैं टीथ। चल एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, थम्स अप दे दीजिए, so that we can get started. Teeth, ठीक है, कैसा है भैया? It is ectomesodermal in origin. आपने देखा होगा कि अलग-अलग तरह की ओरिजिन की हम बात करते हैं, एक्टोडर्मल, मीजोडर्मल, एंडोडर्मल, है ना। तो टीथ का कुछ पार्ट एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है, कुछ पार्ट मीजोडर्मल इन ओरिजिन है। It is ecto mesodermal in origin, ठीक है। किससे अटैच्ड है? Attached to maxilla and mandible bones. It is attached to maxilla and mandible bones, ठीक। कैसा है टीथ का स्ट्रक्चर? कैसा है टीथ का स्ट्रक्चर?
सबसे पहले क्या है, तो अगर टीथ का आप स्ट्रक्चर देखो यहाँ पे, अगर टीथ का आप स्ट्रक्चर देखो यहाँ पे, तो क्या दिख रहा है आपको? ये वाइट वाला जो पार्ट है, आउटर पार्ट, इसको हम कहते हैं इनेमल। अंदर वाला जो पार्ट है इसको हम कहते हैं डेंटाइन। ठीक है, क्या क्या दिख रहा है आपको? इनेमल, डेंटाइन, और अंदर वाले में जहां पे ब्लड कैपिलरीज हैं इसको हम कहते हैं पल्प। तीन चीज तुमको दिख रहा है, इनेमल, आउटर पार्ट, बीच वाला पार्ट बाइंडिंग या cementing material that is dentine, और अंदर वाला पार्ट इज पल्प। तो पहले एक एक करके सब कुछ लिखो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आते हैं इनेमल। इनेमल क्या है? It is ectodermal in origin, it is ectodermal in origin. किससे सिक्रीट होता है? सिक्रीटेड बाय एम्लियोब्लास्ट। देखो दोनों पे सवाल आता है, इनेमल और डेंटाइन दोनों पे। Enamel is secreted by ameloblast cell और dentine is secreted by odontoblast cell. तो ectodermal in origin, secreted by ameloblast cells. ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? ठीक, बहुत बढ़िया बात। कैसा बना हुआ है? तो mainly composed of calcium phosphate, या लिख सकते हो phosphates of calcium. It is mainly composed of phosphates of phosphate. ठीक है, दूसरा आ गया डेंटाइन। क्या होगा भैया? मीजोडर्मल इन ओरिजिन। कैसा है? मीजोडर्मल इन ओरिजिन। ठीक है, it is the main part of tooth. ठीक, क्या करता है? क्या करता है? It surrounds the pulp cavity, it surrounds the pulp cavity. कैसे? Made up of odontoblast cells, ठीक, made up of odontoblast, ठीक है, किसका बना है? ओडोंटोब्लास्ट सेल्स का बना हुआ है, ठीक है, ठीक है। तीसरा वाला क्या है? पल्प। तीसरा वाला क्या है? पल्प। पल्प का क्या होगा? It is vascular and has nerve supply. तो जो न्यूट्रिशन दांत को मिलता है वो पल्प के थ्रू मिलता है। जो न्यूट्रिशन दांत को मिलता है वो पल्प के थ्रू मिलता है, ठीक है। तो आपको दिख गया इनेमल, डेंटाइन और पल्प। तो पल्प में आपको क्या दिख रहा है? पल्प में आपको दिख रहा है नर्व्स और ब्लड वेसल, तो ब्लड सप्लाई और नर्व्स, ठीक है। अच्छा, अब ये नर्व और ब्लड सप्लाई घुसता कैसे है? ये नर्व और ब्लड सप्लाई घुसता है वाया एपिकल फोरामेन। लिख लीजिए, the nerve and the nerves and blood supply enters into the teeth via apical foramen, ठीक है, ठीक है। रूट कैनाल यही हुआ, टीथ के अंदर वाला जो रीजन है उसको रूट कैनाल कहते हैं। Cementum binds the teeth to gums, ठीक है, bind the teeth with gums, ठीक है, बहुत ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक है। अच्छा, अगर स्ट्रक्चर वाइज देखोगे टीथ का तो तीन पार्ट है, क्राउन, नेक और रीट, है ना। स्ट्रक्चर वाइज टीथ का देखोगे तो तीन पार्ट है, तो ये लिखिए स्ट्रक्चरली थ्री पार्ट्स। कौन कौन का पार्ट है? सबसे बाहर वाला जो है क्राउन। क्राउन क्या हो जाएगा? क्राउन क्या हो जाएगा? Outer part of tooth exposed, outer part of tooth exposed outside gums, है ना, गम्स के बाहर वाला जो पार्ट है दैट इज क्राउन। दूसरा हो गया नेक। नेक क्या हुआ? Internal part of tooth embedded inside gums, ठीक है। और जॉ बोन के सॉकेट में हो गया रूट। तीसरा हो गया रूट। रूट क्या हुआ बेटा? Part of tooth that is inside the socket of jaw bone, part of teeth inside the socket of jaw bone. आपको दिख जाएगा, देखो तीनों चीज क्या क्या दिख रहा है। क्राउन ये वाला पार्ट देखो, ठीक है, नेक ये बीच वाला पार्ट, और रूट ये नीचे वाला पार्ट है ना। तो आपको क्राउन, नेक और रूट दिख रहा है, क्राउन, नेक और रूट दिख रहा है। समझ में आया? क्लियर बेटा? क्लियर है? क्लियर है? हाँ या नहीं? एक बार थम्स अप दे दो फिर आगे बढ़ेंगे। एक बार थम्स अप दे दो फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक ठीक, बढ़े आगे। तो there are four types of teeth found in mammal. देखिए types of teeth found in mammal, कौन कौन सा चार तरह का टीथ पाया जाता है? सबसे पहला, सबसे पहला इंसिजर, पतला दांत है ऐसे सामने वाला देखा ये, तो इसको हम कहते हैं इंसिजर। तो it is for long chisel shape, cutting के लिए है ना, लॉन्ग चिसल छिलने का काम है ना, शेप्ड फॉर कटिंग, ठीक है। दूसरा कैसा होता है, कैनाइन, क्या होगा बेटा, पॉइंटेड दांत, ये कोना वाला, तो pointed sharp pointed teeth for tearing. मुर्गी का टांग तुम ऐसे ना ऐसे करके खाते हो <coughs> है ना, ऐसे खाते हो ना, तो दैट इज फॉर टीयरिंग, <coughs> याद रखिएगा। अब canines, sorry canine teeth is absent in herbivores, ठीक है। तो क्या होता है प्रेजेंट, स्पेस प्रेजेंट है, ये दांत नहीं है, तो इंसिजर के बीच में स्पेस प्रेजेंट है जिसको हम डायस्टेमा कहते हैं। तो canine teeth is absent in herbivores and an empty space is present called diastema, and an empty space is present called diastema, ठीक है। तो इंसिजर, कैनाइन। तीसरा that is pre, premolar बेटा क्या है, chewing and crushing of food, तो triangle shape teeth, teeth for क्या, च्यूइंग एंड क्रशिंग, ठीक है। और चौथा हो गया मोलर्स, अगेन ये भी ग्राइंडिंग के लिए होता है, ठीक है। तो अगेन क्या है, अब बोलोगे सर ये शेप कहाँ दिख रहा है, तो अभी तुमको दिखाते हैं। रेक्टेंगुलर शेप टीथ, ठीक है, और क्या होता है, helps in crushing of food, helps in crushing of, ठीक है। तो देखो दांत देखोगे तो तुमको समझ, अब देखो, अब बोलोगे सर ये आपका इमेजिनेशन यूज हो रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रेक्टेंगल रेक्टेंगल रेक्टेंगल, ठीक है, ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर, पॉइंटी और ये चिसल शेप्ड, देखा, chisel shaped, chisel shaped, pointy, triangular, triangular, rectangle, rectangle और रेक्टेंगल, इसलिए शेप आपको बताया जा रहा है, ठीक है। तो पहले Dental फॉर्मूला लिखो। तो अगर हम Dental फॉर्मूला की बात करें तो अडल्ट में, अडल्ट का Dental फॉर्मूला क्या है, incisor, canine, premolar, molar, two one two three by two one two three. क्या हुआ एडल्ट में, ठीक है। अगर हम बात करें सत्रह साल के उम्र के बच्चे में, तो इसमें थर्ड मोलर नहीं आएगा, two one two two by two one two two, ठीक है। और अगर हम बात करें चाइल्ड में, बच्चे में, तो two one zero two by two one zero two. बच्चे की बात करें तो क्या है, two one zero two by two one zero two, ठीक है। दिक्कत यहाँ तक, दिक्कत यहाँ तक, ठीक है। अब बोलोगे सर ये कैलकुलेट कैसे करते हैं, नंबर ऑफ टीथ कितना है, तो कुछ नहीं, सबको मल्टीप्लाई टू कर दो, सबको मल्टीप्लाई टू कर दो और सबको मल्टीप्लाई टू कर दो, तो equal to twenty, equal to twenty eight और इक्वल टू थर्टी टू। तो अडल्ट में थर्टी टू टीथ है, सेवनटीन ईयर ओल्ड में ट्वेंटी एट टीथ है और चाइल्ड में तुम्हारा बीस दांत है। अब देखोगे सर कैसा होता है, आप कैसे बात कर रहे हो, क्यों बोल रहे हो ऐसा, तो बच्चा में देखो क्या है आपके पास, इंसिजर है टू, केनाइन है वन, प्रीमोलर नहीं है, सिर्फ मोलर है, है ना, तो टू वन जीरो टू। तो ऐसे ही देखते हैं, यहां से ऐसे बंटवारा करते हैं, ठीक है, कैसे करते हैं, यहां से बीच में बंटवारा करते हैं। तो इंसिजर देखो, इंसिजर, इंसिजर, केनाइन और मोलर, प्री मोलर नहीं है, ठीक है। तो कितना हुआ incisor, two one zero two by two one zero two, ये आया ना इसका two one zero two by two one zero two, आ गया, आ गया, बहुत बढ़िया। एडल्ट में देखो, एडल्ट में देखो, incisor, incisor, canine, premolar, premolar, molar, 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 ठीक है। तो क्या है, two one two three by two one two three. तो ऐसे काउंट करते हैं, ठीक है, ऐसे काउंट करते हैं। तो आधा आधा बंटवारा कर लो, आधा आधा यहां से यहां से बंटवारा कर लो। समझ में आया सबको? एक बार थम्स अप दे दो। समझ में आया सबको? एक बार थम्स अप दे दो। ठीक ठीक, बहुत चलो, हम्म, ठीक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं ह्यूमन डेंटिशन हमारा कैसा है। पहला, कुछ दांत हमारा मोनोफायोडोंट है, ठीक है, मतलब ऐसा दांत जो जिंदगी में एक बार ही आएगा। क्या हो गया, ये दांत एक ही बार आएगा। तो these teeth appear only once in life, ठीक है। कौन कौन सा हो गया, प्रीमोलर एंड थर्ड, है ना, इसका मिल्क टीथ नहीं आता, premolar and third molar, इसका मिल्क टीथ नहीं आता। दूसरा, डायफायोडोंट, कुछ हमारा डायफायोडोंट, कुछ दांत हमारा दो बार आता है। तो the teeth appear, these teeth appear twice in life. कौन कौन सा टीथ है? मिल्क टीथ और कौन सा? परमानेंट टीथ। मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ। कौन कौन सा है? कौन कौन सा है इसमें? Incisor, canines and first and second molar. ये दो बार आता है, फर्स्ट एंड सेकेंड मोलर। ठीक, ठीक है। तो अगर पूछे मोनोफायोडॉन्ट डेंटिशन क्या होगा, कि कौन कौन से टीथ एक ही बार आ रहे हैं, तो अगर तुमसे पूछे मोनोफायोडॉन्ट डेंटिशन तो क्या हो जाएगा? Zero zero two one by zero zero two one. ठीक है, तो बारह दांत तुम्हारा मोनोफायोडॉन्ट होता है, बाकी सारे तुम्हारे डायफायोडॉन्ट होते हैं। ठीक है, क्लियर है? बहुत बढ़िया। ठीक, अगला आते हैं थीकोडॉन्ट। क्या हो गया? The teeth are present in bony socket of jaw, jaw के अंदर एम्बेडेड है। एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स में, ठीक है, थीकोडॉन्ट होता है। Teeth embedded in jaw bone, इसलिए उखड़ नहीं सकता जल्दी, तो इसको हम थीकोडॉन्ट बोलते हैं। ठीक है, और लास्ट हेटेरोडॉन्ट। हेटेरोडॉन्ट मतलब क्या हुआ? Different sets of teeth, Different sets of teeth. कौन कौन सा डिफरेंट सेट्स ऑफ टीथ है? इंसिजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इंसिजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। क्लियर है सब? यहां तक दिक्कत, यहां तक दिक्कत? अच्छा, बहुत बढ़िया। आगे बढ़े, आगे बढ़े तो हमने देख लिया डाइफायोडोंट, मोनोफायोडोंट, थीकोडोंट और हेटेरोडोंट। आगे बढ़े, एक बार थम्स अप दे दो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो दांत में हमने टीथ भी देख लिया। अब एक बचता है Salivary gland, फिर माउथ तुम्हारा खत्म हो जाएगा। अगला Salivary gland कैसे कैसे प्रेजेंट, Salivary gland तो कैसा कैसा Salivary gland है? Three pairs of salivary gland present है। कौन कौन सा? सबसे पहला यहां पे, दो यहां पे प्रेजेंट है इन फ्रंट ऑफ ईयर्स, तो इसको हम कहते हैं पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है। दूसरा मैक्सिला के ऊपर और मैंडिबल के नीचे, तो सब मैक्सिलरी और सब मैंडिबुलर ग्लैंड, ठीक है। और तीसरा है सब लिंगुअल ग्लैंड, जीभ के नीचे है ना, टंग के नीचे, ठीक। अब इन सब का डक्ट का भी नाम होगा, तो पैरोटिड ग्लैंड का जो डक्ट है दैट इज टेंशन डक्ट, इसका जो डक्ट का नाम है दैट इज वॉर्टन डक्ट, और इसका जो डक्ट का नाम है दैट इज रेनिवेस, या तो डक्ट ऑफ रेनिवेस बोल लो या रेनिवेस डक्ट। रिविनिस होता है, हमको रेनिवेस याद रहता है, ठीक है, स्पेलिंग वाइज रिविनिस होता है, मुझे रेनिवेस याद रहता है, ठीक है। Parotid gland largest salivary gland, ठीक है। Largest duct Wharton duct of salivary gland, इसको हम कहते हैं व्हार्टन डक्ट। और सबसे छोटा वाला जो है उसको डक्ट ऑफ डक्ट ऑफ रिविनिस कहते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, ये हम बात कर रहे हैं पैरोटिड ग्लैंड की, ये हम बात कर रहे हैं व्हार्टन डक्ट की, और ये हम बात कर रहे हैं स्मॉलेस्ट डक्ट जो है डक्ट ऑफ रिविनिस, ठीक है। Maximum secretion sub maxillary sub mandibular gland देता है, ये आपका मैक्सिमम सिक्रीशन देगा, ठीक है। और सबलिंगुअल ग्लैंड आपका मिनिमम सिक्रीशन देगा। तो मैक्सिमम सिक्रीशन आपका कौन सा देगा, सब मैक्सिलरी सब मैंडिबुलर, और सबलिंगुअल तुम्हारा मिनिमल सिक्रीशन देगा। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? बहुत बढ़िया, ठीक है। तो देख लो, तुमको डायग्राम देख लोगे पता चल जाएगा। तो बिल्कुल कान के आगे ये है पैरोटिड ग्लैंड, डक्ट है स्टेंशन डक्ट, ठीक है। फिर तुमको देखो सब मैंडिबुलर ग्लैंड, ठीक है, और सब मैक्सिलरी ग्लैंड ऊपर, ठीक है। तो इसमें कौन सा डक्ट है, इसमें डक्ट है तुम्हारा सब मैंडिबुलर, सब मैक्सिलरी तुम्हारा जो है ग्लैंड आ गया, ठीक है। तो यहाँ देखो पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, सब मैंडिबुलर ग्लैंड, और सबसे नीचे जो टंग पे है below tongue sublingual gland. Duct का नाम है, डक्ट का नाम रेनिवेस, उसके बाद स्टेंशन, और उसके बाद उसके बाद क्या वाटन, ठीक है। समझ में आया? समझ में आया क्या है? अच्छा बढ़े आगे, चलो बहुत बढ़िया। तो ये आपका Salivary gland खत्म। अब हम एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसको हम कहते हैं हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल। ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है, हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल, ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Histology of, पहले डायग्राम देखो उसके बाद हम लोग पढ़ते रहेंगे। Histology is the study of tissue. Study of tissue को हम क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी, ठीक है। तो आइए देखिए कैसे काम करता है हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल। तो चार लेयर का बना होता है, पहले देख लो, ठीक है, चार लेयर का ये बना होता है, ठीक है। सेरोसा, मस्कुलरिस, सब म्यूकोसा और म्यूकोसा, इसी का स्ट्रक्चर हमको देखना है, ठीक है। सेरोसा, मस्कुलरिस, सब म्यूकोसा और म्यूकोसा, ठीक है। तो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होगा, तो पहले डालो ईसोफेगस, कैसा कैसा होगा बताते जाएंगे। तो oesophagus, stomach, duodenum and jejunum and ileum, ठीक है। क्या ये, इसको हम बोलेंगे सेरोसा। सबसे आउटर मोस्ट लेयर जो है इसको हम बोलेंगे सेरोसा, ठीक है, ठीक है। ईसोफेगस में जो सेरोसा होता है, ईसोफेगस में जो सेरोसा होता है, बंटवारा कर देते ना, स्टमक, ड्यूडेनम और, ठीक है। ईसोफेगस में जो सेरोसा होता है उसको हम ट्यूनिका एडवेंटिटा बोलते हैं, आउटर लेयर, ठीक है। तो ये बना होता है, ये बना होता है एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू, ये बना होता है areolar connective tissue and white fibrous connective tissue, ठीक है। क्या कहते हैं इसको हम? ट्यूनिका एडवेंटिशिया। लिख लो, लिख लो, सबसे पहले लिख लो सेरोसा। जैसे जैसे डायग्राम करते जाएंगे वैसे वैसे हम लोग लिखते हुए जाएंगे, ठीक है।
तो आउटर मोस्ट लेयर, सबसे बाहर वाला लेयर, ठीक है, कंपोज्ड ऑफ क्या, एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू एंड क्या, simple squamous epithelium, simple squamous epithelium, ठीक है। ईसोफेगस में क्या है, ट्यूनिका एडवेंटिशिया। ईसोफेगस में क्या है, ट्यूनिका एडवेंटिशिया, ठीक है। ये भी वही बना हुआ है किसका, white fibrous connective tissue and areolar connective tissue, ठीक है। टिश्यू जब पढ़ोगे तो तुमको ये सब चीजें समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये वाला पार्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है। स्टमक में तो ओमेंटम हो जाता है, simple squamous epithelium plus fat plus lymph, ठीक है। तो इसको ओमेंटम बोलते हैं, ग्रेटर ओमेंटम लेसर ओमेंटम अभी दिखाएंगे तुमको, ठीक है। ड्यूडेनम में वही सेम सेरोसा वाला जो लेयर है नॉर्मल, यहां भी सेरोसा का जो लेयर है वो नॉर्मल ही रहेगा, ठीक है। दूसरा जो लेयर है दैट इज कॉल्ड मस्क्यूलरिस, बनाओ, सेकेंड लेयर इज कॉल्ड, अरे यार क्या है, second layer is called muscularis. अब मस्कुलरिस दो तरह का होता है, कैसा, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल। बंटवारा कर दो इसका, कैसा कैसा होगा, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल। तो अगर मान लो ये वाला मस्कुलरिस है तो इसको लॉन्गिट्यूडनल मान लेते हैं, तो ये वाला क्या हो गया, मान लो लॉन्गिट्यूडनल हो गया, मस्कुलरिस, यहाँ तो लॉन्गिट्यूडनल ही रहेगा, यहाँ पे सर्कुलर होगा नहीं, ठीक है। तो ये आ गया मस्कुलरिस, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। दूसरा जो होता है उसको हम सर्कुलर कहते हैं, तो यहाँ पे एल लिख लो, एल लिख लो, एल लिख लो, ठीक। दूसरा जो होगा उसको सर्कुलर कहेंगे। और इन दोनों के बीच एक प्लेक्सस होता है, इन दोनों के बीच एक प्लेक्सस होता है जिसको हम ऑरबैक प्लेक्सस या माइंट्रिक प्लेक्सस कहते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या है, प्लेक्सस होता है। प्लेक्सस मतलब नर्व फाइबर का एग्रीगेशन होता है, तो जिसको हम ऑरबैक या माइंट्रिक प्लेक्सस कहते हैं। तो ये लॉन्गिट्यूडनल मस्कुलरिस और किसमें, और सर्कुलर मस्कुलरिस के बीच में होता है। तो एक और बना लो, एक और लेयर ऑफ मस्कुलरिस हो गया, दैट इज सर्कुलर मस्कुलरिस। यहां भी बंटवारा कर दो, ठीक है। स्टमक में मस्कुलरिस का एक और लेयर होता है जिसको हम सर्कुलर लेयर कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया सर्कुलर, सॉरी ऊपर वाला ऑब्लिक होगा, नीचे वाला सर्कुलर होगा, है ना, तो ऑब्लिक सर्कुलर, ठीक है। ये वाला सर्कुलर होगा, ये वाला सर्कुलर होगा। तो ये मस्कुलरिस ये भी है, कैसा, सर्कुलर मस्कुलरिस ये आ गया। तो लॉन्गिट्यूडनल मस्कुलरिस लेयर और सर्कुलर के बीच में प्लेक्सस है जिसको हम कहते हैं ऑरबैक या माइंट्रिक प्लेक्सस, ठीक। अगला लेयर क्या आ जाएगा, अगला लेयर हो जाएगा तुम्हारा सब म्यूकोसा। अगला लेयर हो जाएगा तुम्हारा सब म्यूकोसा, ठीक। अगेन क्या है, रिच इन ब्लड वेसल, तो ये वाला डाल दो सब म्यूकोसा, ठीक है। तो इट इज नर्व और ब्लड सप्लाई इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहां पे ग्लैंड्स होता है जिसको हम कहते हैं ब्रूनस ग्लैंड, जो खुलेगा तुम्हारा म्यूकोसा लेयर्स में। क्या कहते हैं इसको, Brunner's gland. तो Brunner's gland is present in the submucosa of duodenum. Brunner's gland is present in the submucosa of duodenum. और लास्ट लेयर जो होता है दैट इज कॉल्ड म्यूकोसा। आखिरी लेयर जो होता है दैट इज कॉल्ड म्यूकोसा। तो एक लेयर बना दो आखिरी, ये वाला जो लेयर होता है इसको हम कहते हैं म्यूकोसा। थोड़ा और कोई कलर, और कोई कलर, और कोई colour, colour colour, which colour do I choose, या ठीक है। तो ये लेयर हो गया तुम्हारा म्यूकोसा। तो इसोफेगस में non keratinized stratified squamous epithelium, ठीक है। उसके बाद स्टमक में सिंपल कॉलमनर ग्लैंडुलर एपिथेलियम जिसमें रूगे होते हैं, मस्कुलर फोल्ड्स, ठीक है। ड्यूडेनम में तुम्हारा ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम है, ठीक है। और जेजुनम और इलियम में तुम्हारा पॉइंटी विलाई होता है, माइक्रोविलाई, ताकि सरफेस एरिया बढ़ जाए, ठीक है। तो बंटवारा कर दो, ये म्यूकोसा रीजन हो गया, ये म्यूकोसा रीजन हो गया, ठीक है। डाल दो यहाँ पे म्यूकोसा, ठीक है। तो ब्रूनर्स ग्लैंड क्या करता है भैया, सिक्रीशन अपना डाल देता है विलाई में, यहाँ पे सिक्रीशन अपना डाल दिया, ठीक है। अच्छा, अब म्यूकोसा ऑफ ड्यूडेनम और जेजुनम यहाँ पे गड्ढे हैं, इन गड्ढे को हम क्या बोलते हैं, इनको हम कहते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लिवरकुन। क्या कहते हैं, क्रिप्ट्स ऑफ लिवरकुन। क्या कहते हैं, क्रिप्ट्स ऑफ लिवरकुन, ठीक है। यहाँ पे कुछ सेल्स होते हैं जिनको हम पैनेथ सेल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, पैनेथ। ये रिलीज करता है लाइजिन, लाइजोजाइम और डिफेंसिन, मतलब प्रोटेक्शन के लिए हेल्प करता है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ पैचेस होते हैं जिसको हम पेयर्स पैचेस कहते हैं। क्या कहते हैं, पेयर्स पैचेस, या इसको हम इंटेस्टाइनल टॉन्सिल भी कहते हैं, which is a secondary lymphoid organ, which is a secondary lymphoid organ, which is a secondary lymphoid organ, ठीक है।
तो ये तुम्हारा बना स्ट्रेटिफाइड, मतलब स्ट्रेटिफाइड नॉन केराटिनाइज स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम, तो इसको लिख लो मल्टी लेयर्ड एपिथेलियम, एक से ज़्यादा है तो स्ट्रेटिफाइड है एपिथेलियम, ठीक है। ये ग्लैंडुलर एपिथेलियम, तो सिंपल कॉलमनर ग्लैंडुलर एपिथेलियम, ठीक है। ये भी ग्लैंडुलर है, सिंपल कॉलमनर ग्लैंडुलर एपिथेलियम, ठीक है, वो भी कॉलमनर और ग्लैंडुलर एपिथेलियम है। आइए तो अब लिखते हैं कहाँ पे क्या क्या होता है, लिखते हैं कहाँ पे क्या क्या होता है। सेरोसा हमने लिख लिया, ठीक है। दूसरा आते हैं मस्कुलरिस, सेकंड लेयर इज क्या था भाई ने हमने देखा था आउटर लॉन्गिट्यूडिनल और इनर सर्कुलर, ठीक है। स्टमक में क्या था, extra layer that is oblique, ठीक है। क्या काम करता है, helps in peristalsis. Peristalsis was contraction and relaxation movement, it helps in peristalsis, it helps in peristalsis, लिखिए, ठीक है, ठीक है। मस्कुलरिस के बाद क्या था, सब म्यूकोसा। क्या था सब म्यूकोसा में, areolar connective tissue composed of areolar connective tissue और with blood vessels, lymph vessels and nerves, ठीक है। चौथा म्यूकोसा, आखिरी वाला लेयर म्यूकोसा। तो mucosa is differentiated into three layer, ठीक है, पहला outer layer that is mucosa muscularis, ठीक है, दूसरा मिडिल लेयर, इसको हम कहते हैं माल्ट, ठीक है, it is the largest lymphoid tissue, कहते हैं mucosa associated lymphoid tissue MALT, या इसको हम कहते हैं लेमिना प्रोपीरिया, या इसको हम कहते हैं लेमिना प्रोप्रिया, ठीक है। और इनर मोस्ट लेयर जो है वो तुम्हारा एपिथेलियल म्यूकोसा, जो अभी हम बात किए थे, कहाँ पे एरियोलर था, कैसा कैसा था, एपिथेलियल, तो कहाँ कहाँ कैसा कैसा था, ईसोफेगस में non keratinized stratified squamous epithelium, ठीक है, ईसोफेगस में कहाँ था, और बाकी जगह कॉलमनर एपिथेलियम, ठीक है। इन ईसोफेगस क्या non keratinized stratified squamous epithelium, और बाकी जगह क्या था, कॉलमनर एपिथेलियम बना दिया था हमने, कॉलमनर एपिथेलियम, राइट, बहुत ठीक ठीक। फोल्ड्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन को क्या कहते हैं, of small intestine is called villi. Villi क्या करता है, increases the surface area for absorption, increases the increases the surface area for Absorption, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, ठीक है। क्या क्या चीज प्रेजेंट था हमने देखा था? ब्रूनर्स ग्लैंड क्या सबम्यूकोसा ऑफ ड्यूडेनम में पाया जाता है, क्या रिलीज करता है? Secretes mucus to protect the duodenal cell from HCl. दूसरा Paneth cell found in crypts of Lieberkuhn, ठीक है, क्या सिक्रीट करता है? Secretes lysozyme and defense, ठीक है। तीसरा पेयर्स पैचेस, क्या भैया? एग्रीगेटेड लिम्फ नोड, इसको हम इंटेस्टाइनल टॉन्सिल्स भी कहते हैं, इंटेस्टाइनल टॉन्सिल्स भी कहते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए अब प्लेक्सस देख लेते हैं, लास्ट टॉपिक आज का, फिर तुम्हारा छुट्टी हो जाएगा। कौन कौन सा प्लेक्सस? पहला ऑरबैक प्लेक्सस, ठीक है, या इसको माइंट्रिक प्लेक्सस कहते हैं। कहाँ देखा है तुमने? देख लिया है। तो इट इज फाउंड बिटवीन किसमें? Longitudinal and circular muscularis layer, longitudinal and circular Muscularis layer. Function peristalsis में हेल्प करता है। फंक्शन क्या कराता है? पेरिस्टालसिस स्टिमुलेट कराता है, स्टिमुलेशन, ठीक है। दूसरा मेसनर्स प्लेक्सस, ठीक है, इसको हम सब म्यूकोसल प्लेक्सस भी कहते हैं। क्या काम करेगा? सिक्रीशन। क्या काम करेगा? Stimulate secretion in epithelial mucosa, stimulates secretion in epithelial mucosa, ठीक है। तो हमने ऑरबैक प्लेक्सस देख लिया, हमने मिसनस प्लेक्सस या सब म्यूकोसल प्लेक्सस देख लिया। तो हो गया आपका histology of alimentary canal complete. काफी बढ़िया डायग्राम है, है ना, काफी बढ़िया डायग्राम है, राइट। चल बढ़िया, चल बहुत बढ़िया, ठीक, बहुत बढ़िया। चलिए ये डायग्राम के साथ हमको टैग करना, ठीक है, दिख रहा है इंस्टाग्राम पे डायग्राम के साथ टैग करना, ठीक। चलो तो आज की क्लास द एंड है ना, सीमेना समाप्त हुआ, द एंड। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, पाप लगेगा, कमेंट करके जाइएगा, अटेंडेंस लगा के जाइएगा अपना, जो भी कमेंट करना है कर देना, कमेंट ज़रूर करना, ठीक है, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो। क्लास खत्म होगा, क्लास मतलब चैप्टर खत्म होगा तो Telegram T dot M E slash anand mani zero zero one पे आपको उसको पी डी एफ मिल जाएगा, ठीक है। चलो, I see you in class, take care, bye bye, have a great day, thank you.